बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं इस polity की जो सीरीज प्रारंभ कर रखी है इसमें। आज साथियों हम भारतीय राजव्यवस्था यानी Indian Polity से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। आज का जो वीडियो है साथियों, Indian Polity की जो श्रृंखला है उसका सेकंड वीडियो है। इससे पहले साथियों आशा करता हूं आपने इससे पहले वाले वीडियो को जरूर देखा होगा। अगर साथियों नहीं देखा है तो उसे जरूर देखते रहिए और जो लगातार कमेंट करते रहते हैं वीडियो में उनके लिए साथियों जो भी पुस्तक आप यहाँ पर देख पा रहे हो मेरे बैक साइड में जहाँ पर मैंने लगा रखी है, इनमें से अगर किसी भी पुस्तक का आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस वीडियो में कमेंट ज़रूर करें। उनको उस सब्जेक्ट की अभी वर्तमान समय में हम polity की सीरीज प्रारंभ कर रखी है, लेकिन अगर आपको दूसरे किसी भी विषय की भी पीडीएफ चाहिए तो साथियों आप कमेंट जरूर कर सकते हैं। अब साथियों सबसे पहले आज का जो हमारा टॉपिक है वो Indian Polity का जो सेकंड भाग है, इसमें हम कौन-कौन से टॉपिक कवर करेंगे वो जानकारी हम ले लेते हैं। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं हम भारतीय राजव्यवस्था यानी Indian Polity से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अब साथियों सबसे पहले आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए, क्योंकि साथियों जब आप कमेंट बॉक्स में लिखते हो कि हम इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आने वाले समय में इस आपका जो एग्ज़ाम है उससे संबंधित जो एमसीक्यूज polity के जो होंगे प्रैक्टिस के लिए उसके वीडियो भी बनाए जाएंगे और आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो आज साथियों हम भारतीय राजव्यवस्था का जो ये सेकंड भाग है यानी दूसरा जो भाग आज हम बना रहे हैं, आशा करता हूं इससे पहले आपने पहले भाग को जरूर देख लिया होगा, नहीं देखा है तब भी साथियों उसको जरूर देख लीजिए, क्योंकि जब तक आप निरंतर अध्ययन के साथ में साथियों आगे नहीं बढ़ेंगे तो आपको क्या होगा, बीच-बीच में पढ़ने से कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए साथियों आप निरंतर पढ़ते रहिए और जो हम पीडीएफ दे रहे हैं उस पीडीएफ को साथ ही साथ रिवीजन करते रहिए। आज साथियों हम जो जानकारी लेने वाले हैं वो है संवैधानिक विकास। अब साथियों भारत के संविधान का संवैधानिक विकास किस प्रकार हुआ इसके बारे में आज हम जानकारी लेंगे। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखिए संवैधानिक विकास की पृष्ठभूमि। अब साथियों देश का जो संविधान बना है इस संविधान की पृष्ठभूमि क्या है इसके बारे में सबसे पहले हम जानकारी लेते हैं। उसके बाद में जो ये श्रृंखला कंप्लीट हो जाएगी जैसे ही Indian Polity की, उसके बाद हम क्या करेंगे साथियों, आपको NCERT plus M Laxmikant, Mahesh Kumar Barnwal या फिर जितनी भी पुस्तक मैंने आपको polity बुक रिव्यू 2022 में जो पुस्तक दिखाई थी सभी पुस्तक का आपको पीडीएफ मिल जाएगा।
और उन पुस्तकों में से जो टॉपिक हमने मेन मेन जो टॉपिक है उनको छांट करके जो हमने पीपीटी बनाई है इसका भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा रिवीजन के लिए, एमसीक्यूज का भी पीडीएफ मिल जाएगा। साथियों आप लगातार हमारे साथ बने रहिए। तो सबसे पहले साथियों संवैधानिक विकास की पृष्ठभूमि जब हम देखते हैं तो इसमें सबसे पहले है ब्रिटिश शासन में संवैधानिक विकास, यानी भारत का जो संविधान बना है उसका संवैधानिक विकास हम कब से पढ़ेंगे, जब से भारत के संविधान को बनाने में जो ब्रिटिश शासन की जो संवैधानिक विकास की महत्वपूर्ण भूमिका जो रही है वहां से लेकर के हम वर्तमान समय तक संविधान में कितने संशोधन हुए हैं उन तक संपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं। और अब साथियों सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए भारत का संवैधानिक विकास 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट है उसका हमारे संविधान में क्या महत्व रहा, उसने हमारे संविधान में क्या महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, वो जानकारी आपको मिलेगी साथियों। उसके बाद में अठारह सौ तिरपन का जो चार्टर अधिनियम है उसके बारे में जानकारी मिलेगी साथियों आपको। 1833 का चार्टर अधिनियम और 1813 का अधिनियम, इन अधिनियमों में क्या-क्या प्रावधान किया गया था और वर्तमान समय का जो हमारा प्यारा संविधान है उसके अंदर इन अधिनियम से हमने कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदु लिए हैं वो भी हम जानकारी लेने वाले हैं। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स इंडिया एक्ट है इसकी क्या-क्या खूबियां रही है और इसको हमारे संविधान में क्यों शामिल किया गया वो भी जानकारी लेंगे साथियों। अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम। अब साथियों आप यहाँ पर देखा अठारह सौ अट्ठावन के बाद में जो भी अधिनियम आते हैं उनमें एक शब्द जुड़ जाता है भारत शासन अधिनियम, और इससे पहले के जो है उनमें सिर्फ चार्टर अधिनियम है नाम, तो इसका भी हम जानकारी आपको देने वाले हैं कि ऐसा क्यों हुआ। सबसे पहले साथियों आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस क्रांति से क्या हुआ, अंग्रेजों के अंदर क्या है एक भय उत्पन्न हो गया कि अगर भारत में रहकर भारतीयों को लूटना है और भारत का अगर शोषण करना है, भारतीयों का शोषण करना है और भारत जो सोने की चिड़िया कहला रहा है इनमें से अगर हमें यहाँ से कुछ भी लेके जाना है तो उसके लिए भारतीयों का साथ होना जरूरी है। अगर इस तरह की क्रांति और विद्रोह होते रहेंगे तो हमारे यहाँ पर क्या है पाँव ये टिकने नहीं देंगे। तो ऐसे समय में क्या है अंग्रेजों ने एक चाल चली और उन्होंने क्या किया, जो आगे के अधिनियम है, जैसे अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम आया तो उन्होंने अधिनियम का नाम रख दिया भारत शासन अधिनियम। तो जैसे भारत शासन अधिनियम नाम देखा तो भारतीयों को खुशी हो गई कि हाँ यार, इसमें भारत का नाम ऐड हो गया, आने वाले समय में हमें है क्या है, इसमें और अधिक सुविधाएं मिलती रहेगी। तो इस तरीके से क्या है, भारतीय भी खुश रहे और अंग्रेजों को भी यहाँ पर भारत को लूटने में मदद मिली। तो ये अठारह सौ अट्ठावन के बाद की बात है साथियों। उसके बाद में अठारह सौ इकसठ का भारत परिषद अधिनियम। अब साथियों आप देख सकते हो कि यहाँ से आगे जितने भी है उनमें भारतीय या भारत का नाम जरूर जोड़ा गया है। तो वही कारण था साथियों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। इस प्रकार के आपको क्वेश्चन इंटरव्यू वगैरह में पूछ सकते हैं और बाकी साथियों आपको इस प्रकार की जानकारी होनी चाहिए। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, इसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी साथियों। भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ के बारे में संपूर्ण जानकारी मिलेगी साथियों। उसके बाद बहुत ही महत्वपूर्ण है भारत का जो स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, इसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। और 1935 का भारत शासन अधिनियम। अब साथियों ये जो 1935 का भारत शासन अधिनियम है हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो ये जानकारी लेंगे साथियों यहाँ तक। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो भारत शासन अधिनियम 1919। अब साथियों यहाँ पर सबसे पहले आपने देखा कि अठारह सौ अट्ठावन के बाद जितने भी अधिनियम आए हैं, चाहे वो अट्ठावन के बाद इकसठ का हो, अठारह सौ बानवे का हो, उन्नीस सौ नौ का हो, उन्नीस सौ उन्नीस का हो, या फिर उन्नीस सौ पैंतीस और उन्नीस सौ सैंतालीस, ये जितने भी क्रमिक रूप से जैसे आए हैं तो इनका यहाँ पर आप देख सकते हो कि क्रांति से पहले सिर्फ नाम क्या था, चार्टर अधिनियम, और उसके बाद में क्या नाम रखा गया, भारत सरकार अधिनियम या भारत परिषद अधिनियम। इस प्रकार के नाम यहाँ पर देखने को आपके यहाँ पर मिलेंगे। अब साथियों उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले कि किसी भी देश का संविधान एक दिन में नहीं बनाया जा सकता, बल्कि ऐतिहासिक विकास का परिणाम माना जाता है। अब साथियों भारत के संविधान को अगर आप देखेंगे, वैसे बनने में तो समय कम लगा और वैसे ज़्यादा भी लगा साथियों, आप ये भी कह सकते हो। और दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान भारत का है, तो इसमें समय तो लगना है। लेकिन साथियों आप यहाँ पर देखिए सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट है, उसका भी जिक्र भारत के संविधान में मिला। यानी सत्रह सौ तिहत्तर से भारत के संविधान को बनाने की जो प्रक्रिया है वहां से शुरू हो चुकी है, क्योंकि हमने सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट का जिक्र किसमें किया है, भारत के संविधान में किया है। तो यहाँ से लेकर के साथियों उन्नीस सौ सैंतालीस तक जितने भी अंग्रेजों ने रूल बनाए, कानून बनाए, उनका भी उनमें से जो जो हमें लगा कि ये हमारी सभ्यता और संस्कृति को बनाए रखने में महत्वपूर्ण है और देश के अंदर शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए लाभदायक है, तो उन उन अधिनियम के अंदर जो भी धाराएं थी या जो एक्ट पर ये प्रावधान वगैरह थे, उन सब को संविधान में मिलाया गया है। तो वो जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हो कि ऐतिहासिक विकास एक दिन का नहीं है, बल्कि कब से कब तक है, अंग्रेजों के ये जो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक और उसके बाद भी साथियों वर्तमान समय तक जो भी संविधान में संशोधन किए गए हैं वो सारी जानकारी आपको इसी वीडियो श्रृंखला के माध्यम से मिल जाएगी। इसलिए साथियों ऐतिहासिक प्रक्रिया के बारे में अगर आपको पूरी जानकारी नहीं है या फिर पूरी जानकारी के बिना आप संविधान का अच्छी तरह से अध्ययन नहीं किया जा सकता। अब जब भी आप किसी भी संविधान को पढ़ते हो तो उससे पहले उसकी आधारभूत संरचना को समझना जरूरी होता है। अब साथियों यहाँ पर आप देखेंगे तो भारत में क्या है साथियों, संविधान परंपरा का विकास अंग्रेजों के भारत आने के साथ ही शुरू हो जाता है। जिस दिन अंग्रेज भारत में आए थे उसी समय से ही क्या है साथियों, ये शुरू हो जाता है। अब आप एम लक्ष्मीकांत में देखेंगे तब भी साथियों जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था और होने के बाद जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में प्रवेश की थी उसी समय से भारत के संविधान में इस तरह के उल्लेख मिलते हैं। इसका मतलब है भारत का संविधान बनना उसी समय से प्रारंभ हो गया था, या फिर उसका विकास की जो यात्रा है वो जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी उस समय से लेकर के निरंतर जारी रही है संविधान लागू होने तक, और होने के बाद में भी जो संविधान संशोधन किया गया है तो वो आज तक पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे आधुनिक राजनीतिक संस्थाओं का उद्भव और विकास भी इसी काल में हुआ। और भारतीय संविधान के ऐतिहासिक विकास का काल दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था अंग्रेजों के आगमन पर 1600 ईस्वी से ही क्या है शुरू माना जाता है। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे तो इसी वर्ष इंग्लैंड में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना इंग्लैंड में की गई, लेकिन कहाँ के लिए की गई? भारत के लिए की गई ईस्ट इंडिया कंपनी। अब साथियों इंडिया और ये जो इंग्लैंड है, इंग्लैंड से ईस्ट दिशा में पड़ रहा था, इसलिए साथियों उस कंपनी का नाम भी उन्होंने क्या रख दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी। अब साथियों यहाँ पर आप देखेंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो चुकी है, उसके बाद से लेकर के जब देश स्वतंत्र होता है, यानी स्वतंत्रता के बाद भारतीय संविधान का स्वदेशी स्वरूप सामने आया। अब साथियों संविधान का जो ऐतिहासिक विकास तो 1600 में शुरू हो गया, जैसे अंग्रेज आए उसी समय से प्रारंभ हो गया, लेकिन स्वदेशी स्वरूप सामने कब आया? जब देश स्वतंत्र हो चुका है, उस समय क्या है, स्वदेशी स्वरूप सामने आया। यानी हमारे देश के लोग संविधान हमारे देशवासियों के लिए बनाएंगे, नंबर एक चीज। क्यों? क्योंकि उन्होंने, अंग्रेजों ने जो शोषण किया था उन सब चीजों को उन्होंने वहां पर महसूस किया था, तो उसी चीज को लेकर के साथियों क्या किया था, भारतीयों ने संविधान बनाना प्रारंभ कर दिया। अब साथियों उसके बाद हम देख लेते हैं यहाँ पर, तो वो है कि विश्व के विभिन्न देशों के संविधानों से उन प्रावधानों को जो भारतीय संविधान में शामिल किया गया है और जो भारत के राजनीतिक, आर्थिक और जो भी सामाजिक परिदृश्यों के हिसाब से सही है, उनको यहाँ पर शामिल किया गया। यानी हमारे देश में जो भी प्रावधान हमने लिए हैं किसी भी देश के संविधान से, तो वो वैसे का वैसे उठा करके कॉपी पेस्ट नहीं किया है। हमारे देश के जो संविधान निर्माता थे, संविधान की जो रचना कर रहे थे, उन्होंने बहुत ही सोच समझ करके संविधान को बनाया। उन्होंने क्या किया, अपनी सभ्यता और संस्कृति को बनाए रखते हुए और हमारी भारतीय संस्कृति की परंपरा में किसी भी प्रकार का मतलब उस संविधान से अगर कोई ऐसा प्रावधान लिया जाए जिससे हमारी सभ्यता संस्कृति को नष्ट होने का या हमारी एकता और अखंडता को खतरा हो, ऐसा हमने कोई प्रावधान नहीं लिया है। इसलिए साथियों हमारे जो संविधान निर्माता थे उन्होंने क्या किया, विश्व के अलग अलग देशों के संविधान को अच्छे से पढ़ा। पढ़ने के बाद उनको अगर लगा कि हाँ इस देश के संविधान में ये प्रावधान अच्छा है और इससे हमारे भारतीय नागरिकों को ये वेलफेयर मिलेगा और हमारे को देश में शासन चलाने के लिए ये फायदा होगा, ऐसे करके उन्होंने क्या किया, उन देशों से कुछ प्रावधान लिए हैं। किस किस देश से क्या क्या प्रावधान लिए हैं वो भी साथियों आपको जानकारी इसी वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत मिल जाएगी। रिवीजन के लिए भी मिल जाएगी साथियों पीडीएफ। और बाकी साथियों आप वीडियो, आशा करता हूं प्रत्येक वीडियो जो क्रमवार मैं डाल रहा हूं या अपलोड कर रहा हूं उनको देख रहे होंगे। उसके बाद में साथियों आप यहां पर देखेंगे तो शुरुआती दौर में क्या होता है साथियों, ब्रिटिश शासक जो थे उनके द्वारा एवं स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार द्वारा संविधान का चरणबद्ध तरीके से विकास किया गया। अब साथियों शुरुआत में किसने किया विकास? अब इस विकास की एक छोटी सी बात मैं आपको बता देता हूं साथियों, ब्रिटिश शासकों के द्वारा शुरू में किया गया, उसके बाद में स्वतंत्रता के बाद क्या हुआ, भारत सरकार ने किया। अब जैसे मान लो साथियों कोई बच्चा नहीं होने की वजह से क्या करते हैं, किसी के बच्चे को गोद लेते हैं। गोद लेने से पहले क्या होता है, या फिर अभी वर्तमान समय में जो किराए की खोख है वो भी काफ़ी समय से चर्चा में है, तो वो भी आपने सुना होगा कि बच्चे को कोई दूसरी माँ जन्म दे रही है और उसके बाद में कुछ समय तक वो देखभाल करती है, उसके बाद में जिसने उस बच्चे को लेना है गोद, वो ले जा कर के उसका विकास करते हैं, उसकी पढ़ाई में या फिर उसके जीवन का जो भी आगे का जो पढ़ाई से संबंधित या कुछ भी करना है वो जिसके पास में वर्तमान समय में वो निर्धारित करते हैं। उसी प्रकार में साथियों क्या हुआ, भारत का जो संविधान है, इस संविधान को बनाने में सबसे पहले तो अंग्रेजी जो शासक थे, ब्रिटिश शासक थे, उन्होंने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की और उन्होंने क्या किया, अपने हिसाब से बनाया। लेकिन जैसे ही भारतीयों के अधीन आया क्या, जो कांग्रेस, ये जो अंग्रेजों का जो भी नियम था या जो कानून बनाए हुए थे उन्होंने, वो जैसे ही भारतीयों ने सोचा कि हमने इस तरीके से इनका शोषण सहन किया है, अब वर्तमान समय में आप देखेंगे तो साथियों उन्होंने क्या किया, उनमें से जितने भी मैंने आपको यहाँ पर बताया सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर के ये जो उन्नीस सौ सैंतालीस का भारत का जो स्वतंत्रता अधिनियम है वहां तक अंग्रेजों ने जो प्रावधान किए थे पूरे के पूरे हमारे संविधान में शामिल नहीं किए। क्यों नहीं किए? क्योंकि अंग्रेजों ने कुछ प्रावधान तो ऐसे थे जो अपने वेलफेयर के लिए और अपने लाभ के लिए बनाए थे उन्होंने। तो भारतीयों ने क्या किया, उनमें से वही चीजें शामिल की संविधान में जो उनके लिए काफी महत्वपूर्ण साबित थी शासन चलाने के लिए, नंबर एक बात। दूसरी बात, भारतीय नागरिकों के लिए सुरक्षा और उनके व्यक्तिगत विकास को ध्यान में रखते हुए उनमें से कुछ महत्वपूर्ण प्रावधान शामिल किए हैं। अब साथियों ये तो हो गया चरणबद्ध तरीके से भारत के संविधान का विकास। इसी विकास को हम लोग कुछ भागों में बांटकर पढ़ने वाले हैं। अब साथियों कौन कौन से है वो मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं, वो भी आप देख सकते हो संविधान विकास की जो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है उसके अंतर्गत। अब साथियों उसके बाद हम यहाँ पर कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे, जिसमें हम क्या करेंगे, इसके जितने भी एक्ट और अधिनियम है जो मैंने आपको इससे पहले बताए हैं, जैसे कि साथियों एक बार दोबारा मैं आपको बता देता हूँ, रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर का। उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जितने भी चार्टर अधिनियम है या फिर जो भारत परिषद अधिनियम है, इन सबसे संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी। और समय समय पर साथियों आपने देखा कि इससे संबंधित क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। जैसे रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर है, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन है, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, इनके बारे में विस्तार से हम जानकारी लेने वाले हैं। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, ये भी जानकारी साथियों आपको मिलेगी। अठारह सौ अट्ठावन का इसके बारे में मिलेगी जानकारी, उन्नीस सौ नौ का है या फिर अठारह सौ इकसठ है, अठारह सौ बानवे है। उसके बाद में सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स इंडिया एक्ट था वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह और इनके द्वारा हमारे संविधान को किस प्रकार प्रभावित किया गया वो भी जानकारी हम देने वाले हैं। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, अब प्रभावित का मतलब साथियों जैसे मान लो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से हमने बहुत सारे अधिनियम और कुछ महत्वपूर्ण जो उनके एक्ट और रूल बनाए हुए थे, नियम बनाए हुए थे, उन सबको हमने अपने संविधान में अगर शामिल किया है तो उसके पीछे भी जो रीजन थे वो भी जानेंगे। और इसमें एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण उन्नीस सौ पैंतीस का और उन्नीस सौ उन्नीस का है, इनको आप अच्छे से रिवीजन कर लीजिए। अब साथियों उसके बाद थोड़ा और आगे चलते हैं और इसमें हम देखते हैं कि भारत का संवैधानिक विकास है, उसमें आप दो भाग देखेंगे। सबसे पहले साथियों आप देखेंगे इसमें एक साइड में है ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत जो विकास हुआ था भारत के संविधान का वो देखेंगे। उसके बाद ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत जो संविधान में जो विकास हुआ है उसके बारे में देखेंगे। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखेंगे, हम देख लेते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर का जो है, उसके बाद है यहाँ पर पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, उसके बाद साथियों चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे का है, चार्टर एक्ट जो है अठारह सौ तेरह का साथियों, उसके बाद में चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन का, उसके बाद में चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन आपने देख लिया साथियों। तो ये थे कंपनी के अंतर्गत तो अठारह सौ तिरपन तक। तिरपन के बाद में क्या होता है साथियों, आगे चार्टर एक्ट न आकर के अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण क्या आता है, वहां पर आता है भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन। ये किसके अंतर्गत आएंगे साथियों, ये ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत आए थे। तो यहाँ पर साथियों क्राउन के अंतर्गत कौन कौन से, अब कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि भारत का जो संवैधानिक विकास है उनमें से मिलान कीजिए ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत और क्राउन के अंतर्गत, यानी ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत। तो अब जो आपको मैंने सूची बताई है एक जो सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर अठारह सौ तिरपन तक है, वो तो है आपके ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत, और जो ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत है वो अठारह सौ अट्ठावन से लेकर कौन कौन से, वो मैं आपको यहाँ पर जानकारी दे देता हूँ। अठारह सौ अट्ठावन का है, उसके बाद में अठारह सौ इकसठ का है, अठारह सौ बानवे का है, और भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ है साथियों। उन्नीस सौ उन्नीस का जो भारत शासन अधिनियम काफ़ी महत्वपूर्ण है साथियों, और भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ नौ ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से। इनको भी आप अच्छे से पढ़ेंगे, रिवीजन करेंगे। और उसके बाद में साथियों यहाँ पर भारतीय जो स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस है इसके बारे में। अब साथियों आशा करता हूँ ये जो जानकारी मैंने आपको दी है आपको अच्छी लगी होगी। अगर साथियों ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो आपको क्या करना है, इसका नोट्स जो मिल रहा है उसका समय समय पर सही सदुपयोग करते हुए रिवीजन करते रहिए, क्योंकि साथियों जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे तब तक सफलता नहीं मिल सकती। क्योंकि वीडियो चाहे कितने भी देखो आप, आपने इससे पहले भी बहुत सारे वीडियो देखे होंगे, ऐसी बात थोड़ी है कि आप पहले बार आपने यूट्यूब मेरा ही वीडियो आप पहली बार देख रहे हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसलिए साथियों आपको क्या करना है, अच्छे से पढ़ना है और अपना जो भी कर्तव्य है उसको ईमानदारी के साथ निभाना है कि हाँ मैं किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा हूँ तो मैं जो स्टडी मटेरियल मेरे को दिया गया है उसका मैं अच्छे से सदुपयोग करूँगा। तो आशा करता हूँ साथियों ये वीडियो श्रृंखला इसी प्रकार आपको मिलती रहेगी। पीडीएफ जिस जिसको नहीं मिली है वो कमेंट बॉक्स में अपना नंबर लिख दीजिए या कमेंट कर दीजिए, ताकि मैं आपको एक हमारा जो सेपरेट चैनल जो बना रखा है किस पे, Telegram Channel पे, उसका लिंक दे दूंगा, या फिर आपको हमारे WhatsApp Group में जोड़ दूंगा, जिससे क्या होगा पढ़ने वालों को कोई डिस्टर्ब ना हो। क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी है जो किसी एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं और वो वीडियो देख रहे हैं। वो किस लिए वीडियो देख रहे हैं, वो सिर्फ अपना नॉलेज बढ़ाने के लिए और संविधान को समझने के लिए देख रहे हैं। लेकिन जो किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए रिवीजन का जो नोट्स बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उनको तैयार करते रहिए। तो मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में एक नई उम्मीद, नए जोश और आशा के साथ। तब तक साथियों आप हमारे इस चैनल के द्वारा जो भी स्टडी मटेरियल या फिर हमारे द्वारा जो आपको अध्ययन सामग्री दी जा रही है उसको रिवीजन करते रहिए बार बार, क्योंकि जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे तो साथियों मेरा तो काम है वीडियो बना के आपको दे देना, पीडीएफ आपको दे देना। बाकी आपको किस तरीके से उसका सदुपयोग करना है वो आपके हाथ में है। समय एक बार गुजरने के बाद वापस कभी नहीं आता है, इसलिए साथियों अपने समय का सही सदुपयोग कीजिए। और जो निरंतर मेरे साथ में बने हुए हैं, पहले वीडियो से लेकर अब तक अगर कोई कमेंट कर रहा है तो हमें भी पता रहता है कि कौन विद्यार्थी ऐसा है जो निरंतर हमसे जुड़ा हुआ है। तो जो लगातार हमसे जुड़े हुए हैं उनको जो आप मेरे यहाँ पर देख पा रहे हो जितनी भी पुस्तकें, इन सभी पुस्तक का पीडीएफ भी मिलेगा। और इनमें से अब आपको क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है तो आप हमारे इसी चैनल की जो प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट को जाकर देखेंगे तो इन सभी पुस्तकों का रिव्यू किया गया है, उनमें से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और दूसरी बात, अब Indian Polity की जो हमारी ये श्रृंखला चल रही है, ये जो क्लास चल रही है, इस polity के एमसीक्यूज प्रैक्टिस के लिए अगर आप के कमेंट आएंगे कि हमें पहले साथ साथ ही इनके एमसीक्यूज प्रैक्टिस के लिए पीडीएफ चाहिए तो वो भी मैं दे दूंगा। यहाँ पर मेरे पास में Indian Polity एमसीक्यूज की भी कुछ महत्वपूर्ण गाइड रखी हुई है, तो वो भी आपको मिल जाएगी जो निरंतर हमसे जुड़े हुए हैं उनको। और जो इस चैनल से नहीं जुड़ पा रहे हैं या उन तक किसी भी प्रकार से मतलब नोटिफिकेशन नहीं जाता होगा या कुछ रीजन होगा, तो उसके लिए आप चैनल को तो अपनी इच्छा के अनुसार अगर आपको लगता है कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद है तब जाकर सब्सक्राइब कर देना, लेकिन अपने दूसरे भाई बहन तक इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना ताकि उनको भी इस प्रकार के स्टडी मटेरियल का बेनिफिट मिल सके। तो मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में एक नई उम्मीद और नए जोश के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।